C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्यपुस्तक संसाधन एवं विकास। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ दो। भूमि, Mrida, जल, Prakritik Vanaspati aur Vanya Jeewan Sansadhan, पृष्ठ सात से पृष्ठ इक्कीस तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ भूमि, Mrida, जल, Prakritik Vanaspati aur Vanya Jeewan Sansadhan, पृष्ठ संख्या सात। Tanzaniya Africa के एक छोटे गाँव में मांबा पानी लेने के लिए प्रातः शीघ्र उठती है। उसे बहुत दूर जाना पड़ता है और वह कुछ घंटों के बाद लौटती है। इसके उपरांत वह घर के कार्यों में अपनी मां का हाथ बटाती है और अपने भाइयों की बकरियों की देखभाल में मदद करती है। उसके पूरे परिवार के पास उनकी छोटी झोपड़ी के चारों ओर चट्टानी भूमि का एक भाग है। मांबा के पिता कठिन परिश्रम के बाद मात्र कुछ मक्का और सेम ही उगा सकते हैं। फिर भी यह उनके परिवार के साल भर के खाने के लिए पर्याप्त नहीं है। पीटर न्यूजीलैंड के भेड़ पालन प्रदेश के मध्यवर्ती भाग में रहता है, जहाँ उसका परिवार ऊन प्रक्रमण करने का कारखाना चलाता है। प्रतिदिन जब पीटर स्कूल से लौटता है, वह अपने चाचा को अपनी भेड़ों की देखभाल करते हुए देखता है। उनका भेड़ों का बाड़ा कुछ दूरी पर पहाड़ियों से लगे हुए एक विस्तृत घास के मैदान पर स्थित है। वहाँ नवीनतम प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए एक वैज्ञानिक विधि से इसका प्रबंध किया जाता है। पीटर का परिवार जैविक कृषि द्वारा सब्जियाँ भी उगाता है। मांबा और पीटर विश्व के दो विभिन्न स्थानों में रहते हैं और उनके जीवन व्यतीत करने में बहुत अंतर है। यह विभिन्नता भूमि की गुणवत्ता, Mrida, जल, Prakritik Vanaspati, प्राणियों और प्रौद्योगिकी के उपयोग की भिन्नता के कारण है। इन स्थानों का एक दूसरे से भिन्न होने का मुख्य कारण इस प्रकार के संसाधनों की उपलब्धता है। आओ कुछ करके सीखें। जिस प्रदेश में आप रहते हैं, उस प्रदेश में भूमि, Mrida के प्रकार तथा जल उपलब्धता का प्रेक्षण करें। अपनी कक्षा में परिचर्चा करें कि किस प्रकार लोगों की जीवन शैली इनके द्वारा प्रभावित हुई है। क्या आप जानते हैं, विश्व की 90 प्रतिशत जनसंख्या भूमि क्षेत्र के 30 प्रतिशत भाग पर ही रहती है।
शेष 70 प्रतिशत भूमि पर या तो विरल जनसंख्या है या वह निर्जन है। पृष्ठ संख्या आठ, भूमि। सभी महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में भूमि भी शामिल है। भूपृष्ठ के कुल क्षेत्रफल का लगभग 30 प्रतिशत भाग भूमि है। यही नहीं, इस थोड़े से प्रतिशत के भी सभी भाग आवास योग्य नहीं हैं। मुख्यतः भूमि और जलवायु के भिन्न भिन्न लक्षणों के कारण विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या का वितरण असमान पाया जाता है। ऊबड़ खाबड़ स्थलाकृति, पर्वतों के तीव्र ढाल, जलाक्रांत संभावित निम्न क्षेत्र, मरुस्थल क्षेत्र एवं सघन वन क्षेत्र सामान्यतः विरल अथवा निर्जन हैं। उर्वर मैदानों और नदी घाटियों में कृषि के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध है, इसलिए ये स्थान विश्व के सघन बसे क्षेत्र हैं। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव एक दिया गया है, जिसमें ऑस्ट्रिया नामक देश के साल्जबर्ग शहर की एक हवाई तस्वीर दिखाई गई है, जिसमें कहीं पर सघन आबादी दिखाई दे रही है, कहीं वन, कहीं घास के मैदान, तो कहीं नदी दिखाई पड़ रही है। इस चित्र के नीचे प्रश्न पूछा गया है, इस चित्र में आप भूमि के कितने उपयोग पहचान सकते हैं? भूमि उपयोग। भूमि का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे कृषि, वानिकी, खनन, सड़कों और उद्योगों की स्थापना। साधारणतः इसे भूमि उपयोग कहते हैं। क्या आप मांबा और पीटर के परिवारों के भूमि उपयोग के विभिन्न तरीकों की सूची बना सकते हैं? भूमि का उपयोग भौतिक कारकों द्वारा निर्धारित किया जाता है, जैसे स्थलाकृति, Mrida, जलवायु, खनिज और जल की उपलब्धता। मानवीय कारक जैसे जनसंख्या और प्रौद्योगिकी भी भूमि उपयोग प्रतिरूप के महत्वपूर्ण निर्धारक हैं। स्वामित्व के आधार पर भूमि को निजी भूमि और सामुदायिक भूमि में बांटा जा सकता है। निजी भूमि व्यक्तियों के स्वामित्व में होती है, जबकि सामुदायिक भूमि समुदाय के स्वामित्व में होती है। सामान्य रूप से इसका उपयोग समुदाय से संबंधित व्यक्तियों के लिए किया जाता है, जैसे चारा, फलों, नट या औषधीय बूटियों को एकत्रित करना।
इस सामुदायिक भूमि को साझा संपत्ति संसाधन भी कहते हैं। जनसंख्या और उनकी मांग सदैव बढ़ती रहती है, लेकिन भूमि की उपलब्धता सीमित है। स्थान के अनुसार भूमि की गुणवत्ता में अंतर होता है। लोगों ने सामुदायिक भूमि पर व्यापारिक क्षेत्र बनाने, नगरीय क्षेत्रों में घर बनाने और ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि योग्य भूमि का विस्तार करने के लिए अनाधिकृत हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया है। आज भूमि उपयोग प्रतिरूप में व्यापक परिवर्तन हमारे समाज में सांस्कृतिक परिवर्तनों को दर्शाते हैं। आओ कुछ करके सीखें। अपने घर या पड़ोस में कुछ बुजुर्ग व्यक्तियों से बात करें और पिछले कुछ वर्षों में हुए भूमि उपयोग परिवर्तन के विषय में सूचना एकत्रित कीजिए। प्राप्त जानकारी को अपनी कक्षा के सूचना पट्ट पर प्रदर्शित कीजिए। पृष्ठ संख्या नौ। वर्तमान में कृषि और निर्माण संबंधी गतिविधियों के प्रसार के कारण निम्नीकरण, भूस्खलन, Mrida अपरदन, मरुस्थलीकरण पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा है। इस पृष्ठ पर चित्र 2.2 दिखाया गया है, जिसमें भूमि उपयोग में समय के अनुसार परिवर्तन को दर्शाया गया है। इस चित्र के भीतर समय के अनुसार हुए उसी भूमि के उपयोग में परिवर्तन को दर्शाया जा रहा है। पहले चित्र में उस भूमि को काफी ऊबड़-खाबड़ दर्शाया गया है, साथ ही वहाँ कुछ झोपड़ियाँ और नाम मात्र की कृषि दर्शाई गई है। साथ ही जंगल भी अधिक मात्रा में दिखाई दे रहे हैं। दूसरे चित्र में झोपड़ियों के स्थान पर अब पक्के घर बन गए हैं तथा घरों की संख्या भी पहले से अधिक हो गई है। जंगलों की संख्या कम हो गई है। कृषि आधुनिक हो चली है तथा रास्ते अब ज्यादा प्रगाढ़ता से नजर आ रहे हैं। तीसरे चित्र में अब घरों के स्थान पर बहुमंजिला इमारतें आ गई हैं। जंगल कहीं खो गए हैं। कृषि भूमि बस नाम मात्र की बची है और सड़कों पर अब वाहन दौड़ रहे हैं। चौथे चित्र में जंगल पूरी तरह से गायब हो गए हैं। कृषि भूमि पर छोटे मोटे पार्क इत्यादि बन गए हैं। चारों तरफ अब बहुमंजिला इमारतें हैं। साथ ही पक्की सड़क अब महामार्ग में बदल गई है, जिसमें भारी मात्रा में यातायात चल रहा है। भूमि संसाधन का संरक्षण। बढ़ती जनसंख्या तथा इसकी बढ़ती मांगों के कारण वन भूमि और कृषि योग्य भूमि का बड़े पैमाने पर विनाश हुआ है। इससे इस प्राकृतिक संसाधन के समाप्त होने का डर पैदा हो गया है। इसलिए विनाश की वर्तमान दर को अवश्य ही रोकना चाहिए।
वन रोपण, भूमि उद्धार, रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों के विनियमित उपयोग तथा अतिचारण पर रोक आदि भूमि संरक्षण के लिए प्रयुक्त कुछ सामान्य तरीके हैं। Mrida. पृथ्वी के पृष्ठ पर दानेदार कणों के आवरण की पतली परत Mrida कहलाती है। यह भूमि से निकटता से जुड़ी हुई है। स्थल रूप Mrida के प्रकार को निर्धारित करते हैं। पृष्ठ संख्या दस। इस पूरे पृष्ठ पर भूस्खलन के विषय में बताया गया है। भूस्खलन। भूस्खलन को सामान्य रूप से शैल, मलबा या ढाल से गिरने वाली मिट्टी के बृहत संचलन के रूप में परिभाषित किया जाता है। वे प्रायः भूकंप, बाढ़ और ज्वालामुखी के साथ घटित होते हैं। लंबे समय तक भारी वर्षा होने से भूस्खलन होता है। यह नदी के प्रवाह को कुछ समय के लिए अवरुद्ध कर देता है। नदी अवरुद्धता के अचानक फूट पड़ने से निचली घाटियों के आवासों में विध्वंस आ जाता है। पहाड़ी भूभाग में भूस्खलन एक मुख्य और विस्तृत रूप से फैली प्राकृतिक आपदा है, जो प्रायः जीवन और संपत्ति को आघात पहुंचाती है और चिंता का एक मुख्य विषय है। एक वस्तु स्थिति अध्ययन। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर ज़िले में रेकांग पियो के निकट पंजी गाँव में बड़े भूस्खलन के कारण राष्ट्रीय महामार्ग 22 की पुरानी हिंदुस्तान तिब्बत सड़क का 200 मीटर तक का भाग नष्ट हो गया। यह भूस्खलन पंजी गाँव में तीव्र विस्फोटन द्वारा हुआ था। विस्फोटन के कारण ढाल का यह कमज़ोर क्षेत्र नीचे गिर गया, जिसके कारण सड़क और गाँव के आसपास के क्षेत्र को क्षति पहुँची। पंजी गाँव को किसी संभावित मानव विनाश से बचाने के लिए पूर्ण रूप से खाली करा दिया गया था। न्यूनीकरण क्रिया विधि। वैज्ञानिक प्रविधियों के विकास से हमें समझने की शक्ति मिली है कि भूस्खलन उत्पन्न होने के कौन-कौन से कारक हैं और उनका प्रबंधन कैसे करना है। भूस्खलन को रोकने की कुछ प्रविधियाँ निम्न हैं। भूस्खलन प्रभावी क्षेत्रों का मानचित्र बनाकर इसमें प्रभावित होने वाले स्थानों को इंगित करना। इस प्रकार इन क्षेत्रों को आवास बनाने के लिए छोड़ा जा सकता है। भूमि को खिसकने से बचाने के लिए प्रतिधारी दीवार का निर्माण।
भूस्खलन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका वनस्पति आवरण में वृद्धि है। सतही अपवाह तथा झरना प्रवाहों के साथ साथ भूस्खलन की गतिशीलता को नियंत्रित करने के लिए पृष्ठीय अपवाह नियंत्रण उपाय कार्यान्वित किए गए हैं। इसी पृष्ठ पर भूस्खलन का चित्र, साथ ही प्रतिधारी दीवार का चित्र दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या ग्यारह। Mrida का निर्माण चट्टानों से प्राप्त खनिजों और जैव पदार्थ तथा भूमि पर पाए जाने वाले खनिजों से होता है। यह अपक्षय की प्रक्रिया के माध्यम से बनती है। खनिजों और जैव पदार्थों का सही मिश्रण Mrida को उपजाऊ बनाता है। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव तीन दर्शाया गया है, जिसमें Mrida परिच्छेदिका दिखाई गई है। चित्र में दर्शाया गया है कि सबसे ऊपरी परत में Humus और वनस्पति के साथ ऊपरी Mrida होती है। उसके नीचे की परत में बालू, गाद, क्ले के साथ उपमृदा होती है। उसके भी नीचे की परत अपक्षयित चट्टानी पदार्थ से बनी होती है तथा उसके नीचे जनक चट्टानें होती हैं। शब्दावली, अपक्षय, तापमान परिवर्तन, तुषार क्रिया, पौधों, प्राणियों और मनुष्य के क्रियाकलाप द्वारा अनावरित शैलों का टूटना और क्षय होना। क्या आप जानते हैं, केवल एक सेंटीमीटर Mrida को बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। इसी पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव चार दर्शाया गया है, जिसमें Mrida निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक दर्शाए गए हैं, जैसे कि जलवायु, तापमान, वर्षा, अपक्षय और Humus निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। इसी प्रकार समय Mrida परिच्छेदिका की मोटाई को निश्चित करता है। वनस्पति जात, प्राणीजात और सूक्ष्म जीव Humus निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। उच्चावच तुंगता और ढाल Mrida के संचय को निर्धारित करते हैं। जनक शैल, रंग, गठन, रासायनिक गुणधर्म, खनिज, मात्रा, पारगम्यता को निर्धारित करते हैं। पृष्ठ संख्या बारह। Mrida निर्माण के कारक। Mrida निर्माण के मुख्य कारक जनक शैल का स्वरूप और जलवायविक कारक हैं। Mrida निर्माण के अन्य कारक स्थलाकृति, जैव पदार्थों की भूमिका और Mrida निर्माण के संघटन में लगा समय है। अलग अलग स्थानों में ये भिन्न भिन्न हैं। Mrida का निम्नीकरण और संरक्षण के उपाय। Mrida अपरदन और क्षीणता Mrida Sansadhan के लिए दो मुख्य खतरे हैं।
मानवीय और प्राकृतिक दोनों ही कारकों से मृदाओं का निम्नीकरण हो सकता है। Mrida के निम्नीकरण में सहायक कारक वनोन्मूलन, अतिचारण, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग, वर्षा दोहन, भूस्खलन और बाढ़ हैं। Mrida संरक्षण की कुछ विधियाँ निम्न प्रकार हैं। मल्च बनाना। पौधों के बीच अनावरित भूमि जैव पदार्थ जैसे प्रवाल से ढक दी जाती है। इससे Mrida की आर्द्रता रुकी रहती है। Vedika Farm. चौड़े, समतल सोपान अथवा वेदिका तीव्र ढालों पर बनाए जाते हैं ताकि सपाट सतह फ़सल उगाने के लिए उपलब्ध हो जाए। इनसे पृष्ठीय प्रवाह और Mrida अपरदन कम होता है। चित्र 2.5 में Vedika Farm दिखाया गया है। समोच्च रेखीय जुताई। एक पहाड़ी ढाल पर समोच्च रेखाओं के समानांतर जुताई ढाल से नीचे बहते जल के लिए एक प्राकृतिक अवरोध का निर्माण करती है। चित्र 2.6 में समोच्च रेखीय जुताई दर्शाई गई है। Rakshak मेखलाएँ। तटीय प्रदेशों और शुष्क प्रदेशों में पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतारों में लगाए जाते हैं, ताकि Mrida आवरण को बचाया जा सके। चित्र 2.7 में ऐसी ही Rakshak Mekhla का चित्र दर्शाया गया है। क्रियाकलाप। भारत में जलोढ़, काली, लाल, लेटराइट, मरुस्थलीय और पर्वतीय प्रकार की मृदाएँ हो सकती हैं। विभिन्न प्रकार की मृदाओं की एक एक मुट्ठी एकत्रित कीजिए और निरीक्षण कीजिए। वे किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न हैं? पृष्ठ संख्या तेरह। समोच्च रेखीय रोधिकाएँ। समोच्च रेखाओं पर रोधिकाएँ बनाने के लिए पत्थरों, घास, Mrida का उपयोग किया जाता है। रोधिकाओं के सामने जल एकत्र करने के लिए खाइयाँ बनाई जाती हैं। क्रियाकलाप। एक ही आकार की अ व ब दो ट्रे लीजिए, जैसा कि यहाँ चित्र में दर्शाया गया है। इन ट्रे के अंत में छह छेद बनाइए और इन्हें बराबर मात्रा में Mrida से भरिए। अ ट्रे की Mrida को खाली छोड़ दीजिए, जबकि ब ट्रे में गेहूँ अथवा चावल के दाने लगाइए। बाद में ब ट्रे के दाने उगकर कुछ ऊँचे हो जाते हैं। अब दोनों ट्रे को ऐसे रखिए कि वे एक ढाल पर हों।
दोनों ट्रे में बराबर ऊंचाई से एक ओर से मग से जल डालते हैं। दोनों ट्रे के छिद्रों से निकलने वाले पंकिल जल को दो अलग-अलग डिब्बों में एकत्रित करें और तुलना करें कि प्रत्येक ट्रे से कितनी Mrida बह गई है। चट्टान बाँध। यह जल के प्रवाह को कम करने के लिए बनाए जाते हैं। यह नालियों की रक्षा करते हैं और Mrida क्षति को रोकते हैं। बीज की फ़सल उगाना। वर्षा दोहन से Mrida को सुरक्षित रखने के लिए अलग-अलग समय पर भिन्न-भिन्न फ़सलें एकांतर कतारों में उगाई जाती हैं। जल। जल एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक Sansadhan है। भूपृष्ठ का तीन चौथाई भाग जल से ढका है। इसीलिए इसे जल ग्रह कहना उपयुक्त है। लगभग तीन दशमलव पाँच अरब वर्ष पहले जीवन आदि महासागरों में ही प्रारंभ हुआ था। यद्यपि आज भी महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग को ढके हुए हैं और विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं को मदद करते हैं। महासागरों का जल लवणीय है और मानवीय उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है। अलवण जल केवल 2.7 प्रतिशत ही है। इसका लगभग 70 प्रतिशत भाग बर्फ़ की चादरों और हिमानियों के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। अपनी स्थिति के कारण ये मनुष्य की पहुँच के बाहर है। केवल एक प्रतिशत अलवण जल उपलब्ध है और वह मानव उपभोग के लिए उपयुक्त है। यह भौम जल नदियों और झीलों में पृष्ठीय जल के रूप में तथा वायुमंडल में जल वाष्प के रूप में पाया जाता है। क्या आप जानते हैं, वर्ष 1975 में मानव उपयोग के लिए जल की खपत 3850 घन किलोमीटर प्रति वर्ष थी, जो वर्ष 2000 में बढ़कर 6000 घन किलोमीटर प्रति वर्ष से भी अधिक हो गई है। क्या आप जानते हैं, एक टपकता नल एक वर्ष में 1200 लीटर जल व्यर्थ करता है। पृष्ठ संख्या चौदह। इसलिए अलवणीय जल पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ है। पृथ्वी पर जल न बढ़ाया जा सकता है और न घटाया जा सकता है। इसकी कुल मात्रा स्थिर रहती है। इसकी प्रचुरता में विविधता प्रतीत होती है, क्योंकि यह वाष्पीकरण, वर्षण और वाह की प्रक्रियाओं द्वारा महासागरों, वायु, भूमि और पुनः महासागरों में चक्रण द्वारा निरंतर गतिशील है। जैसा कि आप जानते हैं, इसे जल चक्र कहते हैं। मनुष्य जल की बड़ी मात्रा का उपयोग न केवल पीने और धुलाई में ही करता है, वरन उत्पादन प्रक्रिया में भी करता है।
जल कृषि, उद्योगों तथा बांधों के जलाशयों के माध्यम से विद्युत उत्पादन करने में भी प्रयोग किया जाता है। जल स्रोतों के सूखने अथवा जल प्रदूषण के कारण अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी के मुख्य कारक बढ़ती जनसंख्या, भोजन और नकदी फ़सलों की बढ़ती मांग, बढ़ता नगरीकरण और बेहतर होता जीवन स्तर हैं। क्रियाकलाप। औसतन एक भारतीय नागरिक प्रतिदिन लगभग 150 लीटर जल का उपयोग करता है। उपयोग। पीना, लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। तीन। खाना बनाना, चार। नहाना, बीस। शौचालय यानी फ्लशिंग, चालीस। वस्त्र धोना, चालीस। बर्तन धोना, बीस। बागवानी, तेईस। कुल उपयोग, डेढ़ सौ लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। क्या आप इस उपयोग को कम करने के तरीके सोच सकते हैं? क्या आप जानते हैं? क्या आपने जल बाज़ार के बारे में सुना है? सौराष्ट्र प्रदेश में एक दशमलव दो पाँच लाख जनसंख्या वाला अमरेली शहर पास के तालुकों से पानी खरीदने के लिए पूर्णतः निर्भर है। जल उपलब्धता की समस्याएँ। विश्व के कई प्रदेशों में जल की कमी है। अधिकांश अफ्रीकी, पश्चिमी एशिया, दक्षिणी एशिया, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के भाग, उत्तर पश्चिमी मैक्सिको, दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं। ये देश ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित हैं जहाँ अक्सर सूखा पड़ता है। उनमें जलाभाव की अधिक समस्या बनी रहती है। इस प्रकार जल का अभाव मौसमी अथवा वार्षिक वर्षण में विविधता के परिणाम स्वरूप हो सकता है अथवा अति उपयोग और जल स्रोतों के संदूषण के कारण भी जल का अभाव हो सकता है। जल संसाधनों का संरक्षण। आज के विश्व में शुद्ध तथा पर्याप्त जल स्रोतों तक पहुँचना एक बड़ी समस्या बन गई है। इस क्षीण होते संसाधन के संरक्षण के लिए कदम उठाने चाहिए। यद्यपि जल एक नवीकरणीय संसाधन है, तथापि इसका अति उपयोग और प्रदूषण इसे उपयोग के लिए अनुपयुक्त बना देते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 2.8 दिया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि यमुना नदी वाहित मल, औद्योगिक बहिस्राव एवं कचरे के कारण प्रदूषित हो रही है।
पृष्ठ संख्या पंद्रह। अशोधित या आंशिक रूप से शोधित वाहित मल, कृषि रसायनों का विसर्जन और जल निकायों में औद्योगिक बहिस्राव जल के प्रमुख संदूषक हैं। इनमें शामिल नाइट्रेट, धातुएँ और पीड़कनाशी जल को प्रदूषित कर देते हैं। इनमें से अधिकांश रसायन अजैव निम्नीकरणीय होने के कारण जल द्वारा मानव शरीर में पहुँच जाते हैं। इन प्रदूषकों को जल निकायों में छोड़ने से पूर्व बहिस्रावों को उपयुक्त विधि से शोधित करके जल प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है। वन और अन्य वनस्पति आवरण धरातलीय प्रवाह को मंद करते हैं और भूमिगत जल को पुनः पूरित करते हैं। जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह को बचाने की दूसरी विधि है। जल रिसाव को कम करने के लिए खेतों को सिंचित करने वाली नहरों को ठीक से पक्का करना चाहिए। रिसाव और वाष्पीकरण से होने वाली जल क्षति को रोकने के लिए क्षेत्र की स्प्रिंकलरों से सिंचाई करना अधिक प्रभावी विधि है। वाष्पीकरण की अधिक दर वाले शुष्क प्रदेशों में सिंचाई की ड्रिप अथवा टपकन विधि बहुत उपयोगी होती है। सिंचाई की इन विधियों को अपनाकर बहुमूल्य जल संसाधन को संरक्षित किया जा सकता है। इस पृष्ठ पर चित्र 2.9 दिया गया है, जिसमें स्प्रिंकलर द्वारा सिंचाई करने का दृश्य दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं, अपने घर की छत पर वर्षा जल एकत्र करके इस जल का संग्रहण करना एवं विभिन्न उत्पादक उपयोगों में लाना वर्षा जल संग्रहण कहलाता है? औसतन दो घंटे की वर्षा का एक दौर 8000 लीटर जल बचाने के लिए काफ़ी है। Prakritik Vanaspati aur Vanya Jeevan. स्कूल के बच्चे हस्तशिल्प प्रदर्शनी में घूम रहे थे। प्रदर्शनी की वस्तुएँ देश के भिन्न-भिन्न भागों से एकत्रित की गई थीं। मोना ने एक थैला हाथ में उठाया और उत्साह से कहा, यह एक सुंदर हैंडबैग है। अध्यापिका ने कहा, हाँ, यह जूट से बना है। क्या आप उन टोकरियों, दीप छत्रों और कुर्सियों को देखते हैं? वे बेंत और बाँस की बनी हैं। भारत के पूर्वी और उत्तर पूर्वी आर्द्र प्रदेशों में बाँस प्रचुर मात्रा में पैदा किया जाता है। जेसी रेशमी स्कार्फ देखकर उत्साहित थी। यह खूबसूरत स्कार्फ देखो। अध्यापिका ने स्पष्ट किया कि रेशम रेशम कीटों से प्राप्त किया जाता है, जो शहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। बच्चे समझ गए कि पौधे हमें अनेक विभिन्न उत्पाद प्रदान करते हैं, जिनका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 2.10 दिया गया है, जिसमें रेशम कीट को दिखाया गया है।
Prakritik Vanaspati aur Vanya जीवन केवल स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच जुड़े एक संकरे क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, जिसे हम जैव मंडल कहते हैं। जैव मंडल में सभी जीवित जातियाँ जीवित रहने के लिए एक दूसरे से परस्पर संबंधित और निर्भर रहती हैं। पृष्ठ संख्या 16। इस जीवन आधारित तंत्र को पारितंत्र कहते हैं। वनस्पति और वन्य जीवन बहुमूल्य Sansadhan हैं। पौधे हमें इमारती लकड़ी देते हैं, प्राणियों को आश्रय देते हैं, ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं जिसमें हम सांस लेते हैं, फसलों को उगाने के लिए आवश्यक Mrida की सुरक्षा करते हैं, Rakshak Mekhla के रूप में कार्य करते हैं, भूमिगत जल के संग्रह में सहायता करते हैं, हमें फल, लेटेक्स, तारपीन का तेल, गोंद, औषधीय पौधे और कागज प्रदान करते हैं, जो आपके अध्ययन के लिए अत्यधिक आवश्यक है। पौधों के असंख्य उपयोग हैं, उनमें आप कुछ और जोड़ सकते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 2.11 दिया गया है, जिसमें ब्रह्म कमल का चित्र दिखाया गया है, जो कि एक औषधीय बूटी है। वन्य जीवन के अंतर्गत जंतु, पक्षी, कीट एवं जलीय जीव रूप आते हैं। उनसे हमें दूध, मांस, खाल और ऊन प्राप्त होती है। कीट जैसे मधुमक्खी हमें शहद देती हैं, फूलों के परागण में मदद करती है और पारितंत्र में अपघटक के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। चिड़ियां अपने भोजन के लिए कीटों पर निर्भर हैं और अपघटकों के रूप में कार्य करती हैं। गिद्ध मृत जीव जंतुओं को खाने के कारण एक अपमार्जक है और पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण शोधक समझा जाता है। इसलिए प्राणी चाहे बड़े हों अथवा छोटे, सभी पारितंत्र के संतुलन को बनाए रखने के लिए अनिवार्य हैं। क्या आप जानते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप में जिन पशुओं का उपचार डिक्लोफिनैक, एस्प्रिन अथवा इबुप्रोफेन जैसे पीड़ानाशी से किया जाता था, उनके अपमार्जन उपरांत गिद्ध किडनी खराब होने से मर रहे थे। पशुओं पर इन औषधियों के उपयोग करने पर प्रतिबंध लगाने के प्रयास किए जा रहे हैं तथा आरक्षित स्थान पर गिद्ध के प्रजनन के प्रयास किए जा रहे हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 2.13 दिया गया है, जिसमें घास स्थल एवं वन का चित्र दिखाया गया है। Prakritik Vanaspati का वितरण।
वनस्पति की वृद्धि मुख्य रूप से तापमान और आर्द्रता पर निर्भर करती है। विश्व की वनस्पति के मुख्य प्रकारों को चार वर्गों में रखा जा सकता है, जैसे वन, घास स्थल, गुल्म और टुंड्रा। पृष्ठ संख्या सत्रह। भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विशाल वृक्ष उग सकते हैं। इस प्रकार वन प्रचुर जल आपूर्ति वाले क्षेत्रों में ही पाए जाते हैं। जैसे जैसे आर्द्रता कम होती है वैसे वैसे वृक्षों का आकार और उनकी सघनता कम हो जाती है। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे आकार वाले वृक्ष और घास उगती है, जिससे विश्व के घास स्थलों का निर्माण होता है। कम वर्षा वाले शुष्क प्रदेशों में कंटीली झाड़ियाँ एवं गुल्म उगते हैं। इस प्रकार के क्षेत्रों में पौधों की जड़ें गहरी होती हैं। वाष्पोत्सर्जन से होने वाली आर्द्रता की हानि को घटाने के लिए इन पेड़ों की पत्तियाँ कांटेदार और मोमी सतह वाली होती हैं। शीत ध्रुवीय प्रदेशों की टुंड्रा वनस्पति में मॉस और लाइकेन सम्मिलित हैं। पिछली दो शताब्दियों में विश्व में जितने लोग थे, इस समय उनसे कहीं अधिक लोग हैं। बढ़ती जनसंख्या के पोषण के लिए, फ़सलों को उगाने के लिए वनों के विशाल क्षेत्रों से वृक्ष काट दिए गए हैं। विश्व भर में वनों का आवरण तेज़ी से समाप्त हो रहा है। इस बहुमूल्य संसाधन के संरक्षण की तुरंत आवश्यकता है। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव चौदह दिया गया है, जिसमें वन में घूमता हुआ अजगर दिखाया गया है। इसी पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव पंद्रह दिया गया है, जिसमें स्कूल में छात्रों द्वारा वनों पर बनाया गया कोलाज दर्शाया गया है। Prakritik Vanaspati aur Vanya जीवन का संरक्षण। वन हमारी संपदा है। पौधे जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं और साथ ही पारितंत्र को भी अनुरक्षित रखते हैं। जलवायु में परिवर्तन और मानव हस्तक्षेप के कारण पौधों और जंतुओं के प्राकृतिक आवास नष्ट हो सकते हैं। बहुत सी जातियाँ असुरक्षित अथवा संकटापन्न हैं और कुछ लुप्त होने के कगार पर हैं। वनोन्मूलन, Mrida अपरदन, निर्माण कार्य, दावानल और भूस्खलन में से कुछ मानव और प्राकृतिक कारक हैं, जो मिलकर इन महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों के लुप्त होने की प्रक्रिया को बढ़ावा देते हैं। आज की मुख्य चिंताओं में से एक अनाधिकार शिकार करने की संख्या का बढ़ना है, जिससे कुछ खास प्रजातियों की संख्या में तेज़ी से कमी आई है।
इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव सोलह दिया गया है, जिसमें सुनामी के पश्चात ग्रेट निकोबार के वर्षा प्रचुर वन में क्षति को दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या अठारह। पशु खाल, चमड़ा, नाखून, दांत और पंखों के साथ साथ सींगों के एकत्रीकरण और गैर कानूनी व्यापार के लिए जंतुओं का अनाधिकार शिकार किया गया है। इनमें से कुछ जंतु चीता, शेर, हाथी, ब्लैक बक, मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, हिम तेंदुआ, शुतुरमुर्ग और मोर हैं। इनका संरक्षण जागरूकता बढ़ाकर किया जा सकता है। राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य, जैव मंडल निचय हमारी Prakritik Vanaspati और वन्य जीवन को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाते हैं। संकरी घाटियों, झीलों और आर्द्र भूमि का संरक्षण मूल्यवान संसाधन नष्ट होने से बचाने के लिए आवश्यक है। इस पृष्ठ पर चित्र दो दशमलव सत्रह दिया गया है, जिसमें ब्लैक बक नामक जंतु का चित्र दिखाया गया है और नीचे लिखा गया है कि ब्लैक बक को सुरक्षा की आवश्यकता है। इसी पृष्ठ पर दावानल अर्थात आग लगने की घटनाओं को, जो कि दुनिया भर में घटी हैं, उनकी अखबारों से प्रतियाँ काटकर एक कोलाज के रूप में दर्शाई गई हैं। उसी के नीचे क्रियाकलाप दिया गया है, जिसमें लिखा गया है, समाचारों को पढ़िए और ज्ञात कीजिए कि यह अग्नि कैसे प्रारंभ हुई। क्या इससे बचा जा सकता था? अधिक जानिए, दावानल प्राणीजात और वनस्पति जात के संपूर्ण क्षेत्र के लिए एक खतरा है। दावानल मुख्य रूप से तीन कारणों से घटित होता है। पहला, तड़ित झंझा के कारण प्राकृतिक अग्नि का लगना। दूसरा, लोगों की लापरवाही के कारण घास फूस में जनित ऊष्मा के कारण अग्नि का लगना। तीसरा, स्थानिक लोगों, उद्यमी एवं शरारती लोगों द्वारा किसी उद्देश्य से अग्नि लगाना। नियंत्रण के कुछ उपाय। पहला, शिक्षण द्वारा अग्नि लगने से रोकना। दूसरा, परीक्षण बिंदुओं, निपुण भूमि चौकसी तथा संचार जाल के समन्वित जाल द्वारा अग्नि लगने का शीघ्र पता लगाना। पृष्ठ संख्या 19। यदि प्रजातियों की सापेक्ष संख्या को भंग न किया जाए तो पर्यावरण में संतुलन बना रहता है। विश्व के अनेक भागों में मनुष्य ने अपने क्रियाकलापों से अनेक प्रजातियों के प्राकृतिक आवासों में उथल-पुथल कर दी है। अनेक पक्षियों और जीव जंतुओं के अंधाधुंध शिकार के कारण या तो वे विलुप्त हो गए हैं या विलुप्त होने के कगार पर हैं।
प्रादेशिक और सामुदायिक स्तर पर जागरूकता कार्यक्रमों जैसे सामाजिक वानिकी, वन महोत्सव को प्रोत्साहित करना चाहिए। स्कूल के बच्चों को पक्षी देखने, प्राकृतिक कैंपों में जाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि वे विविध जातियों के निवास का अवलोकन कर सकें। बहुत से देश पक्षियों और पशुओं को मारने और उनके व्यापार करने के विरुद्ध हैं। भारत में शेरों, चीतों, हिरणों, भारतीय सारंग और मोर को मारना अवैध है। शब्दावली, राष्ट्रीय उद्यान, वर्तमान और भविष्य की पीढ़ी के लिए एक या एक से अधिक पारितंत्रों की पारिस्थितिक एकता की रक्षा के लिए नामित किया गया प्राकृतिक क्षेत्र। एक अंतर्राष्ट्रीय परिपाटी CITES अर्थात the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora की स्थापना की गई है, जिसने प्राणियों और पक्षियों की अनेक जातियों की सूची तैयार की है। इस सूची में दिए गए सभी पक्षियों और प्राणियों के व्यापार करने पर प्रतिबंध लगाया गया है। पौधों और प्राणियों का संरक्षण प्रत्येक नागरिक का नैतिक कर्तव्य है। शब्दावली, जैव मंडल निचय, यह वैश्विक नेटवर्क द्वारा जुड़े रक्षित क्षेत्रों की एक श्रृंखला है, जिसे संरक्षण और विकास के बीच संबंध को प्रदर्शित करने के इरादे से बनाया गया है। इस पृष्ठ पर चित्र 2.18 दिखाया गया है, जिसमें मैदान में हरी घास चरता चीतलों का झुंड दिखाया गया है। इसी पृष्ठ पर चित्र 2.19 भी दिखाया गया है, जिसमें काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में हाथियों का एक झुंड घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या आप जानते हैं CITES अर्थात the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora सरकारों के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि वन्य प्राणी एवं पौधों के नमूनों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से उनके जीवन को कोई खतरा नहीं है। मोटे तौर पर पशुओं की पाँच हज़ार जातियाँ और पौधों की अट्ठाईस हज़ार जातियाँ रक्षित की गई हैं। भालू, डॉल्फिन, कैक्टस, प्रवाल, ऑर्किड और एलो कुछ उदाहरण हैं। पृष्ठ संख्या 20।
अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, Mrida निर्माण के लिए उत्तरदायी दो मुख्य जलवायु कारक कौन से हैं? दूसरा, भूमि निम्नीकरण के कोई दो कारण लिखिए। तीसरा, भूमि को महत्वपूर्ण संसाधन क्यों माना जाता है? चौथा, किन्हीं दो सोपानों के नाम बताइए जिन्हें सरकार ने पौधों और प्राणियों के संरक्षण के लिए आरंभ किया है। पांचवा, जल संरक्षण के तीन तरीके बताइए। प्रश्न दो, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। पहला, आगे दिए बिंदुओं में से कौन सा कारक Mrida निर्माण का नहीं है? क, समय, ख, Mrida का गठन, ग, जैव पदार्थ। दूसरा, आगे दिए बिंदुओं में से कौन सी विधि तीव्र ढालों पर Mrida अपरदन को रोकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? क, Rakshak Mekhla, ख, मल्चिंग, ग, वेदिका कृषि। तीसरा, आगे दिए बिंदुओं में से कौन सा प्रकृति के संरक्षण के अनुकूल नहीं है? क, बल्ब को बंद कर देना चाहिए जब आवश्यकता न हो। ख, नल को उपयोग के बाद तुरंत बंद कर देना चाहिए। ग, खरीदारी के बाद पॉलीपैक को नष्ट कर देना चाहिए। प्रश्न तीन, मिलान कीजिए। क, भूमि उपयोग, ख, Humus, ग, चट्टान बाँध, घ, जैवमंडल। पहला, Mrida अपरदन को रोकना। दूसरा, स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच जुड़ा एक संकरा क्षेत्र। तीसरा, भूमि का उत्पादनकारी उपयोग। चौथा, ऊपरी Mrida पर निक्षेपित जैव पदार्थ। पांचवा, समोच्च रेखीय जुताई। प्रश्न चार, आगे दिए कथनों में से सत्य अथवा असत्य बताइए। यदि सत्य है तो उसके कारण लिखिए। पहला, भारत का गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान अत्यधिक आबाद प्रदेश है। पृष्ठ संख्या 21। दूसरा, भारत में प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता कम हो रही है। तीसरा, तटीय क्षेत्रों में पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतार में लगाए जाते हैं, जिसे बीज की फसल उगाना कहते हैं। चौथा, मानवीय हस्तक्षेप और जलवायु परिवर्तन पारितंत्र को व्यवस्थित रख सकते हैं। प्रश्न पाँच, क्रियाकलाप। भूमि उपयोग प्रतिरूप के परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कुछ और कारणों की चर्चा कीजिए। पिछले कुछ वर्षों में क्या आपके स्थान पर भूमि उपयोग प्रतिरूप में कोई परिवर्तन हुआ है? अपने माता-पिता और बड़े लोगों से पता कीजिए।
आप निम्नलिखित प्रश्नों को पूछकर एक साक्षात्कार ले सकते हैं। जब आपके दादा दादी तीस वर्ष की आयु में थे, जब आपके माता पिता तीस वर्ष की आयु में थे, आप क्यों सोचते हैं कि ऐसा हो रहा है? क्या सामान्य क्षेत्र और खुले क्षेत्र विलुप्त हो रहे हैं? स्थान ग्रामीण, पशु और मुर्गी पालन उद्योग की संख्या, गाँव में पेड़ों और तालाबों की संख्या, परिवार के मुखिया का व्यवसाय। स्थान नगरीय, कारों की संख्या, घर में कमरों की संख्या, पक्की सड़कों की संख्या, पार्क और खेल के मैदानों की संख्या। आपने जो तालिका पूरी की है उसके आधार पर भूमि उपयोग प्रतिरूपों का एक चित्र बनाइए, जिन्हें आप 20 वर्ष बाद अपने पड़ोस में देखने की कल्पना करते हैं। आप क्यों सोचते हैं कि वर्षों बाद भूमि उपयोग प्रतिरूप बदल जाता है? इसी के साथ छह पाठों की इस पुस्तक का दूसरा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग अमित कुमार। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.